अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अशरफ खान है और मैं बात कर रहा हूँ दिल्ली ऑफिस से, ओखला जुलैना से, इनलेट जॉब कन्सल्टेंसी से। अभी जो मैं आपको काम जो बताने जा रहा हूँ विदेश का, ये साल जो आप देख रहे हो 2024 का अभी शुरुआत हुआ था और ये 2024 का पहला महीना जनवरी ख़त्म होने वाला है। आज मैं 25 जनवरी है आज, और मैं आपको 27 जनवरी, 28 जनवरी, 29 जनवरी, 30 जनवरी और 31 जनवरी, ठीक है, टोटल 31 जनवरी तक का मैं काम बता रहा हूं आपको। इस महीने का आखिरी काम 2024 का जनवरी महीना। पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, बहुत सारा कैटेगरी है, कौन-कौन सी कैटेगरी है वो सब आपको पता चलेगा इस वीडियो में, इस वीडियो के माध्यम से। मेरा नाम अशरफ है, अशरफ खान मेरा नाम है, दिल्ली से बात कर रहा हूँ, इनलेट ऑफिस से। पहला कंपनी है इमदाद कंपनी। ये पेपर आप यहाँ पे देखिएगा, ये इमदाद कंपनी है, दुबई की कंपनी है, सेमी गवर्नमेंट की कंपनी है, जिसका इंटरव्यू दो दिन चलने वाला है दिल्ली में। ओखला जुलैना अशरफ भाई के ऑफिस पे आप आ सकते हैं, दो दिन इंटरव्यू चलेगा, शनिवार को और रविवार, सैटरडे और संडे, 27 और 28 जनवरी को। इसमें पेपर में देखिएगा, ये कंपनी जो है ये सिर्फ और सिर्फ फैसिलिटी मैनेजमेंट का प्रोजेक्ट डील करती है, ओनली मेंटेनेंस का प्रोजेक्ट। हाई राइज बिल्डिंग हो, हॉस्पिटल हो, मॉल हो, एयरपोर्ट हो, ठीक है, इसी तरीका वो डील करता है। कंस्ट्रक्शन का काम नहीं है इसके पास। ये आप देखोगे इसमें एम्प्लॉयमेंट वीजा है, नॉर्मल मेडिकल है, 27 और 28 जनवरी को दिल्ली में इंटरव्यू है। सीनियर लीड मैन चाहिए हमें, सीनियर लीड बीएमएस ऑपरेटर या बीएमएस टेक्नीशियन, बीस बंदे का जरूरत है, ठीक है, 2000 सैलरी है और 350 खाने का है। और लीड एसी, एचवीएससी और चिलर टेक्नीशियन चाहिए, जो एसी का भी एचवीएससी और चिलर का टेक्नीशियन हो, 40 बंदे चाहिए हमें, 2000 सैलरी है और 350 खाने का है। Lead electrical and MEP technician, 40 बंदे चाहिए हमें, 2000 सैलरी है और 350 खाने का है। और लीड फॉर प्लम्बर चाहिए, लीड मतलब होता है चार्जेंट, लीड मतलब होता है चार्जेंट होता है, फोरमैन होता है, ठीक है, उस लेवल का लीड, उसी को लीड बोलते हैं, ठीक है। इसमें हमें लीड बीएमएस ऑपरेटर टेक्नीशियन हो गया और लीड प्लम्बर चाहिए हमें 40 बंदे, लीड प्लम्बर का भी, प्लम्बर चार्जेंट का भी 2000 प्लस 350 खाने का है। फिर हमें सिविल टेक्नीशियन है, फर्नीचर कारपेंटर का, मेसन का और वॉल पेंटर का सिविल चार्जेंट चाहिए, ठीक है, 40 बंदे चाहिए, 2000 सैलरी और 350 खाने का है। फिर हमें एसोसिएट चाहिए, लीड एसी, एचवीएससी और चिलर टेक्नीशियन जूनियर टाइप के होंगे, जो जो स्पेशली टेक्नीशियन हो, चार्जेंट ना हो, वो 60 बंदे हमें चाहिए, 1500 सैलरी और 350 खाने का है। उसी तरीके से इलेक्ट्रिकल और एमईपी टेक्नीशियन भी चाहिए हमें, 1500 सैलरी और 350 खाने का। बीएमएस टेक्नीशियन 1500 सैलरी 350 खाने का है। और प्लम्बर, प्लम्बर चाहिए हमें 1500 सैलरी और 350 खाने का है। उसी तरीके से सिविल टेक्नीशियन सीनियर चाहिए, जो प्लम्बर, फर्नीचर, फर्नीचर कारपेंटर, मेसन और वॉल पेंटर का सिविल टेक्नीशियन चाहिए, सिविल फोरमैन हो या सिविल सुपरवाइजर हो, सिविल टाइप के बंदे चाहिए जो फर्नीचर का भी काम जानते हो, मेसन का भी काम जानते हो और वॉल पेंटर भी काम जानते हो, ठीक है। तो सिविल टेक्नीशियन चाहिए। आ, हमें एक हज़ार पचास सैलरी और तीन सौ पचास खाने का है। फिर हमें सीनियर एसी एचवीएसी टेक्नीशियन चाहिए, चिल्लर वाले, बारह सौ पचास सैलरी और तीन सौ पचास खाने का है। इलेक्ट्रिकल एंड एमईपी टेक्नीशियन चाहिए हमें, इलेक्ट्रिकल और एमईपी टेक्नीशियन सीनियर चाहिए हमें, 1250 सैलरी और 350 खाने का। फिर प्लम्बर चाहिए, सीनियर प्लम्बर, 1250 सैलरी है, 350 खाने का है। सिविल टेक्नीशियन सीनियर चाहिए जो फर्नीचर और मेसन और वॉल पेंटर का काम जानते हो, तीनों काम, 1250 सैलरी और 350 खाने का। एसी टेक्नीशियन चाहिए हमें, 900 सैलरी है, 350 खाने का। इलेक्ट्रिकल एंड एमईपी टेक्नीशियन चाहिए, 900 350 खाने का। बीएमएस टेक्नीशियन और बीएमएस ऑपरेटर 900 प्लस 350 खाने का। प्लम्बर 900 प्लस 350 खाने का। सिविल टेक्नीशियन 900 प्लस 350 खाने। इसका पूरा पेपर को मैं एक बार समझा दूं, देखोगे आप सारा कैटेगरी सेम है, बस कैटेगरी को डिवाइड किया गया ग्रेड वाइज के हिसाब से। जैसे इसमें प्लम्बर हमें चाहिए, प्लम्बर का सबसे कम सैलरी है 900, खाना तो सबका सेम है 350, 900 सैलरी है प्लम्बर का। उसी तरीके से अगर प्लम्बर को थोड़ा अच्छा काम आता है तो वो सीनियर प्लम्बर हो गया, उसको 1250 सैलरी हो गया। अगर वही प्लम्बर अगर चार्जेंट हो गया तो उसका सैलरी 1500 हो गया, ठीक है। और वही प्लम्बर अगर फोरमैन हो गया तो उसका सैलरी 2000 हो गया, ठीक है। उसी तरीके से इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियन और एमईपी टेक्नीशियन है, 900 मिनिमम सैलरी है, थोड़ा सा बढ़ोगे तो 1250 हो जाएगा, उससे थोड़ा सा ज्यादा एक्सपीरियंस है तो 1500 हो जाएगा, उससे ज्यादा एक्सपीरियंस है तो 2000 हो जाएगा। उसी तरीके से बीएमएस टेक्नीशियन का भी है, 900 सबसे कम सैलरी है और सबसे ज्यादा 2000 सैलरी है। प्लम्बर का भी सैलरी 900 सबसे कम है और सबसे ज्यादा 2000 सैलरी है, ठीक है। एसी टेक्नीशियन का 900 सैलरी है सबसे कम और सबसे ज्यादा 2000 सैलरी है। सिविल टेक्नीशियन जो चाहिए उसको सिविल फोरमैन टाइप के बंदे चाहिए, सिविल फोरमैन, तो उसका भी सैलरी 900 जो शुरुआत है और सबसे ज्यादा जाकर 2000 सैलरी हो जाएगा। 350 तो सबका सेम है खाने का। इसी तरीके से इसमें डिवाइड किया गया ग्रेड वाइज के हिसाब से, ठीक है, सीनियर जूनियर लीडमैन उस टाइप का। तो ये इमदाद कंपनी है, बहुत अच्छी कंपनी, बहुत नामी कंपनी है और इसमें जाने के बाद बंदा 8-10 साल तक तो हटता ही नहीं है भाई। इसमें जो भी कैटेगरी मैंने आपको बताया है ना, उसमें आईटीआई मस्ट है। जितने भी टेक्नीशियन है आईटीआई 2 साल का होना चाहिए या डिप्लोमा 3 साल का, ठीक है, जरूरी है। और 22 साल से लेकर उनचालीस साल तक उम्र चलेगा, 2 साल का वीजा रहेगा ये एम्प्लॉयमेंट वीजा। कंपनी खाने का 350 दे रही है, रहना देगा, कम ट्रांसपोर्ट देगा और मेडिकल देगा। बाकी और भी गवर्नमेंट के हिसाब से जो भी दुबई गवर्नमेंट का रूल है उस हिसाब से और भी मिलेगा, ठीक है।
इसका इंटरव्यू दो दिन चलने वाला, सत्ताईस और अट्ठाईस को। ये मैंने आपको बता दिया आपको इमदाद कंपनी का। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ सऊदी अरब का कंपनी है अल मजाल, अल मजाल कंस्ट्रक्शन की कंपनी है सऊदी अरब में। इसका इंटरव्यू संडे को 28 जनवरी को चलने वाला है। 28 जनवरी को ये इंटरव्यू चलेगा, जिसमें स्काफ फोल्डर चाहिए हमें, रीगर चाहिए और सेफ्टी ऑफिसर चाहिए। इसमें आप देखिएगा स्काफ फोल्डर का सैलरी है सोलह सौ, दो सौ खाना, और रीगर का सैलरी है सोलह सौ प्लस दो सौ खाना, और सेफ्टी ऑफिसर का सैलरी है पच्चीस सौ से तीन सौ के रेंज में। अब इसमें स्काफ फोल्डर और रीगर जो हमें चाहिए वो थर्ड पार्टी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, जैसे वेलोसी कार्ड हो या टीयूवी कार्ड हो, ये जरूरी है सेफ्टी ऑफिसर और रीगर के पास होना चाहिए, ठीक है, तभी उनका सिलेक्शन होगा। और जो सेफ्टी ऑफिसर है उसके पास निबोज हो, ओशा हो, आईओएसएच हो, ये होना जरूरी है। और साथ में कंस्ट्रक्शन कंपनी का गल्फ का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। 22 साल से 40 साल उम्र चलने वाला है इसमें, दो साल का वीजा, एम्प्लॉयमेंट वीजा, जिसको आना है आप आकर सऊदी का इंटरव्यू दे सकते हैं 28 जनवरी संडे को। उसके बाद 28 जनवरी संडे के दिन मैं आपको बिन लादेन, सऊदी बिन लादेन कंपनी का काम बताने जा रहा हूं। सऊदी सर्विसेज, सऊदी बिन लादेन, जिसका इंटरव्यू 28 जनवरी संडे को चलेगा। इसमें आप देख सकते हो पोजीशन पहल, आप देखोगे पेपर देखो आप, थोड़ा छोटा दिख रहा होगा लेकिन आप इसको जूम कर करके फोटो आ रहा है वो देख सकते हो आप आसानी से। पावर प्लांट सुपरवाइजर है, दो सत्ताईस सौ से उनतीस सौ सैलरी है, दो सौ खाने का, दो सौ खाना सबका, सब पूरा पोजीशन का है, तो मैं सैलरी सिर्फ बता रहा हूँ। पावर प्लांट सुपरवाइजर सत्ताईस सौ से उनतीस सौ सैलरी है। एयर फील्ड लाइटिंग सुपरवाइजर का सत्ताईस सौ से उनतीस सौ सैलरी है। इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन सुपरवाइजर का सत्ताईस सौ से उनतीस सौ सैलरी है। ये पेवमेंट फोरमैन है, दो हजार से इक्कीस सौ सैलरी। इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियन तेरह सौ से सत्रह सौ सैलरी। इलेक्ट्रिकल मीडियम वोल्टेज वाले तेरह सौ से सत्रह सौ salary. Electrician main power plant वाले तेरह सौ से सत्रह सौ सैलरी है। लीड टेक्नीशियन है पावर प्लांट ऑपरेटर का तेरह सौ से सत्रह सौ सैलरी है। ऑटो इलेक्ट्रीशियन का तेरह सौ से सत्रह सौ सैलरी है। पावर प्लांट इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियन का तेरह सौ सत्रह सौ सैलरी है। नेटवर्क सपोर्ट टेक्नीशियन का तेरह सौ से सत्रह सौ सैलरी है। और control and instrument technician electrical का कंट्रोल एंड इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियन चाहिए तेरह सौ से सत्रह सौ सैलरी है। रेडियो टेक्नीशियन तेरह सौ सत्रह सौ सैलरी है। सिक्योरिटी इक्विपमेंट टेक्नीशियन तेरह सौ से सत्रह सौ सैलरी है। और बीएमएस टेक्नीशियन तेरह सौ सत्रह सौ सैलरी है। इलेक्ट्रॉनिक टेक्नीशियन का भी सेम सैलरी है तेरह सौ सत्रह सौ। फायर अलार्म टेक्नीशियन तेरह सौ से सत्रह सौ सैलरी है। फायर और monetary monitoring and control technician का भी सैलरी सेम है। टेलीफोन एंड नेटवर्क टेक्नीशियन का भी सैलरी सेम है। टेलरिंग टेंट टेक्नीशियन का भी सैलरी सेम है। और बिल्डिंग सिविल फोरमैन बिल्डिंग वाले चाहिए, उसका सैलरी 2000 से 2100 है। और हमें लैंडस्केपिंग और गार्डनिंग फोरमैन चाहिए, सैलरी 2000 से 2100 है। ऑटोमोटिव व्हीकल वाले फोरमैन चाहिए 2000 से 2100 सैलरी है। सुपरवाइजर चाहिए हमें, crush fire rescue airport vehicle का सुपरवाइजर चाहिए, 2700 से 2900 सैलरी है। उसके बाद मोटर पूल सुपरवाइजर है, सत्ताईस सौ से उनतीस सौ सैलरी। लैंडस्केपिंग सुपरवाइजर है, सत्ताईस सौ से उनतीस सौ सैलरी है। एचवीएससी चिलर टेक्नीशियन है, तेरह सौ से सत्रह सौ सैलरी है। एसी मैकेनिक एयर कंडीशन है, तेरह सौ से सत्रह सौ सैलरी। ये पहला पेपर मैंने आपको बताया सीरियल नंबर एक से लेकर उनतीस तक, एक से लेकर उनतीस पोजिशन ट्रेड मैंने आपको बताया है। ये पूरा का पूरा सुपरवाइजर और टेक्नीशियन का प्रोजेक्ट है, सऊदी सर्विसेज सऊदी बिन लादेन। ध्यान दीजिएगा, संडे का दिन इंटरव्यू है, बहुत लोग आएंगे इंटरव्यू देने के लिए, क्योंकि संडे को सबका वीकेंड होता है, तो इंटरव्यू में भीड़ ज्यादा होगा, क्राउड हो जाएगा। तो इसमें आप लोग कोशिश करें कि अपने साथ जो भी आप पेपर लेकर आ रहे हैं, CV, experience, qualification, passport, photo, at least कम से कम पांच साल का एक्सपीरियंस होना जरूरी है, साथ में आईटीआई हो या डिप्लोमा हो, ठीक है, ये जरूरी है। उसके बाद अभी बिन लादेन में अभी और भी कैटेगरी बाकी है, वो भी सुन लीजिए आप। ऑटोमोटिव मैकेनिक है, ऑटोमोटिव मैकेनिक तेरह सौ सत्रह सैलरी है। सी एफ आर मैकेनिक है, तेरह सौ सत्रह सौ सैलरी है। हेवी इक्विपमेंट मैकेनिक तेरह सौ से सत्रह सौ सैलरी है। पावर प्लांट मैकेनिक भी चाहिए, तेरह सौ सत्रह सौ सैलरी है। पावर प्लांट मेंटेनेंस टेक्नीशियन तेरह सौ सत्रह सौ सैलरी है। और एलिवेटर टेक्नीशियन तेरह सौ सत्रह सौ सैलरी है। बॉयलर टेक्नीशियन है, मैकेनिकल टेक्नीशियन है, प्लम्बर है, पावर प्लांट मैकेनिकल टेक्नीशियन है, पंप टेक्नीशियन है, ऑपरेटर हेवी प्लांट ऑपरेटर भी है, सेवेज प्लांट ऑपरेटर भी है, सेवेज प्लांट ऑपरेटर भी है, और इसमें वाटर प्लांट ऑपरेटर भी है, आरओ प्लांट ऑपरेटर भी है, furniture carpenter, wall painter, furniture polisher, laundry appliance technician, kitchen equipment technician और प्लम्बर, स्विमिंग पूल वाले प्लम्बर भी। ये सब आप जो पोजीशन पूरा मैंने आपको बिन लादेन का जो बताया है, सऊदी बिन लादेन का जो पेपर मैंने आपको बताया, ये कंपनी में सिर्फ और सिर्फ वैसे बंदे चाहिए जिनका स्पेशली फॉर प्लांट व्लांट का एक्सपीरियंस हो, कंस्ट्रक्शन का एक्सपीरियंस वाले मत आना भाई, पहले बता रहा हूं मैं। ये पूरा का पूरा पोजीशन जो है पूरा का पूरा प्लांट का ही काम है, पूरा प्लांट का पोजीशन देखोगे सब में सुपरवाइजर, टेक्नीशियन, जो भी ट्रेड आपको दिख रहा है सब प्लांट का ही है ये पूरा, ठीक है। पांच साल कम से कम एक्सपीरियंस होना चाहिए इंडिया गल्फ मिलाकर, मिनिमम, उससे ऊपर हो तो और अच्छा है, ठीक है। ये अट्ठाईस तारीख का मैंने आपको बिन लादेन का काम बता दिया। अब मैं आपको उनतीस जनवरी और तीस जनवरी दो दिन इंटरव्यू चलने वाला है इसम के कब्बानी का।
इसम के कब्बानी कंपनी सऊदी अरब का है, जिसका इंटरव्यू दो दिन चलेगा 29 जनवरी को और 30 जनवरी को, सोमवार को और मंगलवार को। इंसुलेटर चाहिए हमें इसमें 1400 से 1600 सैलरी, सैलरी सबका सेम है। इंसुलेटर है, क्लैडर है, स्प्रे पेंटर है, सैंड ब्लास्टर है, मेसन चाहिए, फायर प्रूफिंग वाले मेसन, रिफ्रैक्टिव मेसन और इपॉक्सी फ्लोरिंग मेसन, अपना मेसन चाहिए, कोटिंग वाले इपॉक्सी फ्लोरिंग मेसन। सबका सैलरी जो है 1400 से लेकर 1600 के बीच में है, प्लस खाना, रहना, ट्रांसपोर्ट, एकोमोडेशन सब कुछ फ्री है। दो दिन इसका इंटरव्यू चलने वाला है इसम के कब्बानी कंपनी सऊदी अरब का, 29 जनवरी और 30 जनवरी, ठीक है। ये आप इंटरव्यू दे सकते हैं आके। उसके बाद मैं आपको 30 जनवरी को मंगलवार का एक और इंटरव्यू बता रहा हूं, इसका पेपर आप देखिएगा, सऊदी पान किंगडम, सऊदी पान किंगडम का इंटरव्यू है, जिसमें हमें टेलर ड्राइवर चाहिए, डंप ट्रक ड्राइवर चाहिए, कंक्रीट मिक्सर ड्राइवर चाहिए, बुलडोजर ऑपरेटर चाहिए और ग्रेडर ऑपरेटर चाहिए। अब देखो इसमें जो ड्राइवर है, टेलर है, डंपर है और कंक्रीट मिक्सर है, 1700 सैलरी है टेलर का, डंपर और कंक्रीट का 1500 सैलरी। इसमें सिर्फ और सिर्फ सऊदी का लाइसेंस चाहिए, सऊदी का लाइसेंस चाहिए। कंक्रीट मिक्सर ड्राइवर में भी सऊदी का लाइसेंस चाहिए और बुलडोजर और ग्रेडर ऑपरेटर में इंडिया का लाइसेंस ऑपरेटर का चाहिए, कोई ट्रक का और, और कार का नहीं चलेगा। और बुलडोजर में और ग्रेडर ऑपरेटर में इंडिया का लाइसेंस ऑपरेटर का चलेगा। 1400 से 2000 सैलरी है और ग्रेडर का सैलरी जो है 1500 से 2500 सैलरी है, ठीक है। 30 जनवरी को मंगलवार को इसका इंटरव्यू है सऊदी पान किंगडम का। उसके बाद मैं आपको साल का आखिरी दिन, इस महीने का 2024 का पहला महीना जनवरी का लास्ट दिन 31 जनवरी है। 31 जनवरी को अरामको का प्रोजेक्ट सऊदी अरब का इंटरव्यू चलेगा। पेपर देखिएगा, इसमें हमें मेसन चाहिए 1200-300 सैलरी, प्लम्बर चाहिए 1200-300 सैलरी, जिप्सम कारपेंटर चाहिए, जिप्सम का फिनिशिंग का नॉलेज हो 1200-300 सैलरी, इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रीशियन चाहिए 1700 प्लस 300 सैलरी और वर्क परमिट रिसीवर चाहिए 1700 प्लस 300 सैलरी। इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रीशियन में आईटीआई होना चाहिए या डिप्लोमा होना चाहिए, इंग्लिश इंग्लिश में इंटरव्यू होगा इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रीशियन का। और वर्क परमिट रिसीवर का भी डिप्लोमा होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल से या मैकेनिकल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा, और साथ में इंग्लिश में इंटरव्यू होगा वर्क परमिट रिसीवर का भी। ये इंटरव्यू 31 जनवरी को दिल्ली में चलेगा इंटरव्यू अरामको प्रोजेक्ट का। उसके बाद मैं आपको 31 जनवरी का एक और बहुत अच्छा काम बता रहा हूं, कुवैत का। कुवैत का पेपर आप देखोगे यहाँ पे, ये कुवैत की कंपनी है। कुवैत में जो अपना समुंदर के किनारे जो स्टेशन होता है ना, जहाज वहाज लगता है, जिसको पॉट बोलते हैं, पॉट, सी पॉट, जहां पे जहाज वहाज का स्टेशन होता है, पानी के जहाज का, वहां पे टेलर की गाड़ी चलाना, टेलर ड्राइवर, जो बड़ा बड़ा कंटेनर होता है ना 40-40 टन का, वो कंटेनर जो ट्रक पे लोड होता है टेलर पे, वो गाड़ी चलाना है। इंडियन लाइसेंस चलेगा, इंडियन लाइसेंस चलेगा। 200 बंदे चाहिए इसमें, 135 दिनार सैलरी है और 20 दिनार खाने का है। लेकिन इसमें ध्यान दीजिएगा, 25 साल से लेकर पैंतीस साल तक उम्र चलेगा, पच्चीस साल से लेकर पैंतीस साल। आप एज कंफर्म कर लीजिएगा फोन करके हमारे ऑफिस पे, एज में अगर कुछ चेंजेस आएगा तो हम आपको अपडेट कर देंगे। लेकिन इंडिया का लाइसेंस आपके पास ओरिजिनल होना चाहिए, चीप वाला टेलर का, हेवी का लाइसेंस। आठ घंटे का ड्यूटी है, 155 दिनार सैलरी है। उसके बाद ओवर टाइम करोगे तो आराम से 180 190 दिनार सैलरी बनेगा। 190 दिनार सैलरी आप हिसाब लगा लो कितना बनेगा। 31 जनवरी को इंटरव्यू चलेगा इसका और 1 फरवरी को, दो दिन इसका इंटरव्यू, क्योंकि 200 बंदे चाहिए तो दो दिन जरूरी है, क्योंकि लड़के लोग का गाड़ी चलाकर प्रैक्टिकल होगा, प्रैक्टिकल करेगा आप क्लाइंट, आपका ट्रेलर चलाना होगा आपको, तो ट्रेलर चलाने का पैसा भी लगेगा, पैसे अपने पास रखना है, पांच सौ हजार रुपया रखना आपको, जो लगेगा आपको देना होगा। ये इंटरव्यू मैंने आपको आखिरी बता दिया दिल्ली में 27 जनवरी से लेकर 31 जनवरी तक का मैंने आपको काम बताया है। ये काम इंटरव्यू दिल्ली में चलने वाला है। जो भी आना चाहते हैं अशरफ भाई के ऑफिस पे आइए, इनलेट जॉब कन्सल्टेंसी ओखला जुलैना पे। पे आप स्क्रीन पे देखोगे हमारे ऑफिस का कार्ड भी आपको दिख रहा होगा, ये हमारे ऑफिस का पता है, इनलेट जॉब कन्सल्टेंसी ओखला जुलैना नई दिल्ली, नजदीक में सुखदेव विहार मेट्रो स्टेशन से टहलते हुए आ जाओगे आप, उस जुलैना बस स्टैंड से टहलते हुए आ जाओगे ना, नजदीक है, ठीक है, मेन रोड पे, मेन रोड पे एबीसी ट्रेड सेंटर है, उसी के बराबर में गली में ऑफिस है। ओके भाई, कुछ भी पूछना है स्क्रीन पे जो नंबर दिख रहा है उस पर फोन कीजिए, किसी भी नंबर पे आप फोन कर लीजिए, लेकिन जो स्क्रीन पे नंबर है इसी पे फोन कीजिए और व्हाट्सअप कीजिए, आप, आपको जानकारी मिलेगा। जो भी मैंने आपको काम बताया, सऊदी का बताया, दुबई का बताया, कुवैत का मैंने आपको काम बताया, आपको पूरा इस महीने का जनवरी 2024 का मैंने पूरा काम मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा अगर कोई नया काम आता है इस बीच में एक दो दिन में, तो आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़िए। मेरे व्हाट्सएप नंबर पे सिर्फ आपको हेलो करना है, हेलो कीजिए, सलाम कीजिए, नमस्ते कीजिए, आपको तुरंत ग्रुप का लिंक आ जाएगा, उस पर लिंक पे क्लिक करके शामिल हो जाइए, ज्वाइन हो जाइए। ये नंबर आप स्क्रीन पे देख रहे होगे, व्हाट्सएप नंबर तिरानवे दस उनतीस पच्चीस बत्तीस, ये व्हाट्सएप नंबर है। व्हाट्सएप नंबर दूसरा अठासी एक सौ तीन पंद्रह एक सौ नब्बे है। तीसरा नंबर है बहत्तर इक्यानवे पंचानवे साठ चालीस है। चौथा नंबर है अठहत्तर दो सौ चौहत्तर छप्पन छह सौ दस और पांचवा नंबर है सत्तर चार सौ पच्चीस अस्सी दो सौ तीन और छठा नंबर है पंचानवे छह सौ तीन अठहत्तर पांच सौ उनसठ। ये सारा नंबर व्हाट्सएप पे एक्टिव है, आप व्हाट्सएप पे भी हेलो हाय नमस्ते सलाम कर सकते हैं और ग्रुप में जुड़े, रोजाना आपको विदेश का नया नया काम के बारे में जानकारी मिलता रहेगा। ओके दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार।